नए लोग चेनल को इस तरह सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा कर औल वाला नोटिफिकेशन चुनें ताजगी से भरा नीम्बू, खाने का स्वाद बढ़ाने, शर्बत और सुन्दरता बढ़ाने के लिए तो फाइदे मन्द है ही लेकिन स्वास्थ के लिए भी इसके लाब किसी से कम नहीं है नीम्बू का उपयोग कई तरह की स्वास्थी समस्याओं में घरेलू उपाय के तोर पर सदियों से किया जाता आ रहा है आज के इस वीडियो में आप भी जानेंगे इसके तेरह सेहतमन फायदे और तेरवा चमतकारिक फायदा सुनकर आप चोग भी जाएंगे और खुश भी हो जाएंगे स्वागत है आपका आस्तिक हेल्थ केर में लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को अभी लाइक कर लीजिए पहला फायदा एक गलास पानी में एक निम्बू निचोड़कर सेंधा नमक मिलाकर सुबह शाम दो बार रोजाना एक महिना पीने से पथरी पिघलकर निकल जाती है दूसरा फायदा निम्बू को दो भागों में काटकर उसे तवे पर रखकर सेख लें अब इस सिके भाग पर सेंधा नमक डाल कर चूसें इससे पित्त की दिक्कत खत्म हो जाती है तीसरा फायदा सुबह शाम एक गलास गुनगुने पानी में एक निम्बू निचोड़कर पीने से मोटा पादूर होता है चोता फायदा बावासीर यानि की पाइल्स में खून आता हो तो निम्बू की एक फांक में सेंधा नमक भरकर चूसने से खून का बहना बंद हो जाता है पाँचवा फायदा आधे निम्बू का रस और दो चम्मच शहद मिलाकर चाटने से तेज खांसी, सांस और जुकाम में लाब होता है छटा फायदा निम्बू ग्यान तंतुओं की उतेजना को शांत करता है इससे दिल की बढ़तीवी धड़कन सामानी हो जाती है हाई ब्लड पेशर की रोगियों की ब्लड विसल्स यानि खुन की नलियों को यह शक्ती देता है साथवा फायदा एक निम्बू के रस में तीन चमच शकर, दो चमच पानी मिलाकर घोलकर बालों की जड़ों में लगाकर एक घंटे बाद अच्छे से सिर्ध होने से रूसी दूर हो जाती है और बाल गिरना बंद हो जाते हैं आठफा फायदा जी मचलाना या उल्टी आने की समस्या में कटे हुए निम्बू पर काला नमक डाल कर स्चूसे या फिर निम्बू पानी में काले नमक का प्रियोक करें दोस्तों अगर आपका जरा भी उल्टी जैसा मन करे या मतली हो तो आप एक निम्बू काट कर इसे कुछ देर सुंग कर ऐसी समस्याओं से निजात पा सकते हैं खास तोर से सफर में यह तरीका बेहत कारगर है नवा फाइदा रोजाना भोजन में निम्बू का सेवन करने से विटामिन C मिलता है जो शरीर की प्रतिरोदक शमता यानि की इम्म्यूनिटी बढ़ाने के साथ ही हर प्रकार के रोगों से आपको दूर रखने में मदद करता है दस्वा फाइदा गर्म पानी में निम्बू निचोड कर शेहत के साथ पीने से ना केवल पाचन शक्ती बढ़ती है बलकि मोटा पा भी कम होता है इसके अलावा या भूग बढ़ाने और गेस से रहा दिलाने में भी लापकरी है ग्यारवा फाइदा चाए, कोफी, कोल ड्रिंग्स या दूसरे खाते पदार्थों के सेहन के बाद कई बार आपके दातों में पीला पन या गंदगी दिखाई देती है जो बिलकुल अच्छी नहीं लगती इसे आप निम्बू रगडने से दूर कर सकते हैं बारवा फाइदा दोस्तों एक पूरे निम्बू का रस यदि आप गुन्बूने पानी में एक चमश शहत के साथ सुबह सुबह खाली पेट पीते हैं तो ये आपकी बोडी को डिटॉक्स करता है यानि की राद भर में शरीर में जितना भी विशेला पदार्थ इखटा हु कई लोग डेप्रेशन की समस्या से जूज रहे हैं जिसका इलाज बहत आवशक है किसी मनो विज्ञानिक की सलाह लेने और दूसरी दवाओं का सेवन करने के बजाए पहले हमारा घरेलू तरीका आजमाएं जो आसानी से डेप्रेशन जीसी समस्याओं का निराकरण करने में सक्षम है इसके लिए एक जग में चार कप पानी लेकर इसमें एक निम्बू का रस दो बड़े चमच हल्दी पाउडर चार बड़े चमच शहद या मेपल सिरप लेकर इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करें इस मिश्रन का सेवन अपनी सुविदा के अनुसार करें आप चाहे हाजिर होंगे हेल्थ से जुड़े नई वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहें चुस्त रहें मस रहें धन्यवाद